सो, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। मेरा नाम है रिपुदमन सिंह और मैं बीटेक कर चुका हूँ IIT Guwahati से। मैंने दो बार JEE निकाला है 2017 और 2018 में। इस वीडियो में आपका एक सबसे बड़ा दर्द सॉल्व करने वाला हूँ, जो कि होगा आपका, I am guaranteed कि आपको INORGANIC CHEMISTRY में दिक्कत आ रही होगी। तो ये रियल पेन रहता है, ठीक है, क्योंकि इसमें रट्टा बहुत होता है और इतना सब कुछ होता है पढ़ने को, समझ में नहीं आ रहा होता है कि क्या इंपॉर्टेंट है, कैसे पढ़ना है। तो इस वीडियो में आपको मैं पूरी क्लैरिटी देने वाला हूँ किस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करना है, कैसे रटना है, ए टू जेड बता दे रहा हूँ, इसको फॉलो कर लो और इनऑर्गेनिक में तो दिक्कत नहीं आनी चाहिए मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है। और फ्री के जो नंबर है ना, सब मिल जाएगा, कहाँ से करना है, क्या मटेरियल, क्या रिसोर्स, वही बता दूंगा। वैसे वो जनरली रहता है, इतना कुछ इसमें इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप जो अपन को करना है वो, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो है PYQ analysis. अब PYQ analysis क्या होता है, ठीक है, मतलब तुमने PYQ question देखे किस टाइप के आ रहे हैं, जैसे ग्रुप 13 के देखे, ठीक है, कि उसमें किस टाइप के कौन से, अ, जो एलिमेंट्स है उस पर ज़्यादा फोकस करता है, पता चल जाता है, ठीक है। अभी मैं आपको एग्जाम्पल ही बता देता हूँ, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देखते हैं अपन, ठीक है, अ, हाँ, जैसे ये ट्वेल्थ वाला क्वेश्चन था, the crystalline form of borax has, चार ऑप्शन दिए थे, मोर देन करेक्ट हो सकता था, 2016 में आया, ठीक है। ये मैं पुराने क्वेश्चन बोल रहा हूँ, मेरे पास PYQ नहीं है इसलिए, ठीक है। आपको हर एक की, अब आपको लग रहा है बोरेक्स के बारे में डायरेक्ट पूछ लिया, अब आपको कैसे पता बोरेक्स इंपॉर्टेंट है? अगर आप ऊपर जाओगे, ठीक है, 2004 का एक क्वेश्चन है, चौ-, ये चौथा वाला, सॉरी कितने, हाँ 2002 का क्वेश्चन है, चौथा वाला, how is boron obtain from borax. Borax चीज़ तुम्हें दिख रही है, अगर बोरेक्स यहाँ लिखा है तो इसका मतलब तुम्हें बोरेक्स के बारे में पढ़ना चाहिए था। उसके बाद ही सेम चीज़ रिपीट हुई है, थीम पूछ लिया है बोरेक्स का क्रिस्टलाइन फॉर्म। तो ऐसे आपको थीम डिसाइड करनी है कि अब बोरेक्स इंपॉर्टेंट हो गया कि नहीं, सीधी बात। अब आपको बोरेक्स के बारे में ए टू जेड पढ़ लेना है, तो ऐसे आपको करना है। ऐसी दूसरा क्वेश्चन पढ़ो, जैसे एल्यूमिनियम का बहुत पूछता है, A L C L three के बारे में पूछे पड़ा है हर बार, ऐसी ये देखो एटॉमिक रेडियाई पूछ लिया है। तो आपको ये बेसिक चीज़ें आपको PYQ देख के पता चल जाएगी। एक आप शीट लो और PYQ को देखो कि क्या पूछा है, जैसे कि ये पूछा है ना increasing order of atomic radii है, ये पूछ लिया है, ठीक है। कोऑर्डिनेशन नंबर पूछ लिया है एल्यूमिनियम का crystalline state of A L C L three में, ठीक है। ऐसी यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन देखो, ये वाला क्या है, इसमें भी आपको दिख जाएगा कि यहाँ पे A L C L three के बारे में पूछा है। तो कुछ कुछ कंपाउंड है जो आपका JEE बहुत ज़्यादा फोकस करता है, तो ये आपको कैसे पता चल जाएगा? सिंपल है भाई, आप सीधे लो PYQ और ये आइडेंटिफाई करो, एक शीट बनाओ, उस पर लिखो कि क्या पूछता है। और अब आपको क्या करना है, अपने जो मॉड्यूल है या फिर क्या बोलते हैं जो भी शीट से आप पढ़ रहे हैं उसमें मार्क कर लो ये चीज़, ठीक है। और क्या मटेरियल यूज़ करोगे वो भी मैं बता रहा हूँ, लेकिन आप ये चीज़ें मार्क कर लो या अपनी एक पेपर में लिख लो कि क्या ज़्यादा प्रायोरिटी है, जैसे एल्यूमिनियम का या फिर ग्रुप 13 के साइज़ मुझे पता होना चाहिए, ये पूछा हुआ है, ठीक है। और A L C L three बहुत फेवरेट है इसका, ये पूछ सकता है, इसके राउंड में पढ़ लूँगा। A L C L three के ऊपर तुम्हें, तुम्हारे नोट्स में सब कुछ होना चाहिए, बोरेक्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये आपको कैसे पता चलेगा? पी वाई क्यू एनालिसिस से। अब बताओ, अब अगर क्वेश्चन आएगा फ्यूचर में तो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ से आना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा आता है तो वो देखो रैंडम होगा, ठीक है, वो सबके लिए नहीं होगा, लेकिन एटलीस्ट पीवाईक्यू एनालिसिस आपको ऐसे करना है। अब बात आती है स्टेप टू पे, थ्योरी कहाँ से पढ़ें, ये भी बहुत बड़ा एक लोचा चलता है कि कौन सी बुक लें। मेरे हिसाब से तो आप पता है किसी भी कोचिंग मटेरियल को उठा लो, वो ज़्यादा सही रहता है, ठीक है। या तो आपके नोट्स हो कोचिंग के, खुद के नोट्स है तो बेस्ट है, नहीं है तो कोचिंग मटेरियल उठा लो, किसी का भी उठा लो, रैंडम कुछ भी अच्छा है, रेजोनेंस का उठा लो, इसका उठा लो, सब बढ़िया है, ठीक है। अगर आपके पास नहीं है तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल मैंने लिंक में दे दिया, उधर मैंने कुछ डाल दिए शीट वगैरह, देख लेना, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। वैसे तो मैं कहूँगा अपने वाले ही फॉलो करो, नए की तरफ मत भागो, ठीक है। अब बात आती है नोट्स, ठीक है। अब आप पता है या तो नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। नोट्स कैसे बनाए मैंने बता दिया, ठीक है। बट नोट्स बनाने में हो सकता है यार आपका टाइम चला जाए, अभी बहुत ज़्यादा क्रूशियल चल रहा है, तो आप एक काम करिए, नोट्स की जगह आप शीट में ही अंडरलाइन मार लीजिए हाईलाइटर यूज़ करके। जैसे मेरे पे ग्रीन पेन रहता है, ऐसे आपका ग्रीन हाईलाइटर है तो उसे हाईलाइट कर लो। जब भी आप रिवाइज करो उसे उस उतने ही पोर्शन को पढ़ो, इससे ज़्यादा आपको पढ़ना नहीं है, ठीक है। अब बात आती है चौथा स्टेप। देखो मगिंग तो थोड़ी करनी पड़ेगी, रट्टा तो मारना पड़ेगा। रट्टा मारने के लिए सिंपल सोल्यूशन है, सुबह उठो, डेढ़ मतलब आधा घंटा हो या पैंतालीस मिनट, सुबह सुबह रट्टा मारो, कोई दिक्कत नहीं है। और पता है रट्टा मारने की ट्रिक है कि बोल बोल के करो रट्टा, रट्टा बोल बोल के, जब बोलोगे ना तब ज़्यादा याद होगा, ठीक है। मन ही मन करते हैं तो वो मन में ही रह जाता है, ठीक है। अब बात है कि कुछ क्वेश्चन तो देखो आपको प्रैक्टिस करने पड़ेंगे, तो वही शीट अपनी जो भी आप फॉलो कर रहे हैं उसके मॉड्यूल के क्वेश्चन लगा लीजिए, सिंपल एज दैट, इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। और पी वाई क्यू मस्ट है, मैंने पी वाई क्यू तो पहले ही बता दिया, ठीक है। पी वाई क्यू कितने इंपॉर्टेंट है, जैसे बोरेक्स का अगर आप पी वाई क्यू करके जाते हैं दो हज़ार दो वाला, ठीक है, तो आपका एटलीस्ट बोरेक्स वाला वो दो हज़ार सोलह में हो जाता, और दो हज़ार सोलह को पता ही है कितना टफ पेपर आया था। तो भाई जेई आपको खुद चीख चीख के बता रहा है भाई इस पे फोकस कर, इस पे फोकस कर। लोग हैं कि नहीं पी वाई क्यू नहीं करना हमें, तो ये डी पी पी करेंगे वो करेंगे, इसलिए मैंने बोलता हूँ भाई पी वाई क्यू किंग है, ठीक है। हाँ, अब बात आती है आपके P D F S block, quantitative analysis, सब इससे ऐसी सेम टेक्निक लगा के आपको करना है और कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना है। जो मैं बता रहा हूँ ये जो स्टेप बताए ना पांच, ये आपको हर एक में करने हैं, ठीक है, सारे में सब सब कुछ हो जाएगा। अब बाकी जो केमिकल बॉन्डिंग वगैरह बचेंगे, जैसे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, उसमें भी सेम स्ट्रेटजी लग जाएगी, बट वो थोड़े कंसेप्चुअल है, तो उधर आपकी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग मतलब होनी चाहिए। समझ में नहीं आया है तो किसी भी तरह समझने की कोशिश करो। आप देखो मैं तो नहीं पढ़ा रहा अभी, बट अगर आपके पास यूट्यूब पे कोई लेक्चर मिल जाता है जिसका आपको समझ में आ जा रहा है, या फिर कोई अपने दोस्त से या फिर आपके कोचिंग में ही समझ में आ रहा है, तो एटलीस्ट आपको समझना पड़ेगा कंसेप्चुअल वाला पोर्शन तो, ठीक है। गारंटीड रिजल्ट दे रहा हूँ, ये फॉलो करोगे आ जाएगा। फ्री के मार्क्स से रट्टे से वैसे जेई कमी देता है, ठीक है, बट दे रहा है तो देखो लेने में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप रट के एटलीस्ट कर लीजिए। और ये मैंने जो ट्रिक बताई है काम कर जाएगी आपकी, सिंपल सी वीडियो है, मैंने तो यही करा था और मैं बता रहा हूँ P Y Q are the king, याद रखो। और पी वाई क्यू जो जैसे कि मैंने अभी दिखाया वो तो मैंने एक दो क्वेश्चन में दिखाया, वो बहुत सारे क्वेश्चन में लग जाती है भाई ये वाली ट्रिक। बोरेक्स हिंट हो जाता है, पुरान बताओ 2002 का क्वेश्चन काइंड ऑफ रिपीट ही बोलेंगे, क्वेश्चन नहीं रिपीट हुआ, थीम रिपीट हुई है बोरेक्स के ऊपर। A L C L three के बारे में इतना बार पूछा है, अब आपको पता ही है कि भाई ये वाले कंपाउंड के ऊपर तो पढ़ के ही जाना है, इसे तो एटलीस्ट देख के जाना है। A L C L three है क्या आग लगा, साइज देख लो कैसे चल रहा है, ये सब थीम कैसे पता चलेंगी पी वाई क्यू से। इसलिए मैं बोलता हूँ पी वाई क्यू करो, इससे थीम आइडेंटिफाई होंगी, बस सिंपल एज दैट, इतना करना है, इससे ज्यादा आपको करना नहीं है। और बाकी जो एक दो एक्स्ट्रा फैक्ट्स हैं वो आप अंडरलाइन कर लो और रट्टा मारो, सिंपल एज दैट स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ, आराम से आपके 70 नंबर आ सकते हैं अगर ऐसे स्ट्रेटेजी फॉलो करोगे। तो चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.